Thirty days hair care series का आज है डे इलेवन। आज मैं आपके साथ में Ayurvedic massage points for hair growth share करने वाली। तो first is eight fingers above your brows और इस पर आपको हल्के हाथों से इस तरीके से मसाज करनी है, ज़्यादा प्रेशर से नहीं आपको मसाज करनी है, हल्के हाथों से बिल्कुल जेंटली मसाज करनी है। सेकंड फॉर बाल्ड पेचेस, अगर आपके इतना हेयरफॉल हो गया कि गंजापन दिखने लगा है तो ये वाली मसाज करिए, आपको बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट दिखेगा। Next is twelve fingers above your brows और इस पॉइंट को स्कल पॉइंट कहते हैं, इसे करने पे भी आपके hairgrowth में इंप्रूवमेंट दिखता है। Fourth is four points above the nape of your neck. तो ये सभी है Ayurvedic massage points for hair growth. Friends, अगर आपको माइग्रेन की दिक्कत है ना तो ये मसाज पॉइंट्स आप अवॉइड कीजिए। Thank you so much, follow for more. Thirty days hair care series का आज है डे ट्वेल्व। तो हमने इस सीरीज़ में स्प्लिट एंड्स को भी रिमूव किया, डेंड्रफ को भी रिमूव किया। अब बारी है हेयर फॉल को रोकने की, साथ ही हेयर की ग्रोथ करने की। तो इसके लिए आज हम बनाने वाले हैं एक अमेजिंग सा टोनर। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच चावल, तेज पत्ता और चार से पाँच लौंग। अब इन सबको आपको भिगो के रख देना है रात भर के लिए। ओवरनाइट इसे ऐसे ही रखने के बाद में ना इसका पानी का कलर चेंज हो जाएगा, आप देखो इस तरीके का हो जाएगा थोड़ा सा। अब आपको इसे छान लेना है। छानने के बाद में आपको इसे एक बोतल में ट्रांसफ़र कर लेना है या फिर स्प्रे बोतल में आपको ट्रांसफ़र कर लेना है। फिर इसे अप्लाई करना है सिर्फ अपनी स्कैल्प में और इसे अप्लाई करने के बाद में आपको हेयर वॉश नहीं करना है। आप इसे नाइट में अप्लाई कर लो या फिर दिन में कभी भी इसे अप्लाई कर सकते हो, पर हेयर वॉश आपको नहीं करना है, ऐसे ही रखना है। आप इसे चाहे तो डेली भी अप्लाई कर सकते हो। और कल हम बनाने वाले हैं बहुत ही अमेजिंग सा हेयर की ग्रोथ और हेयरफॉल को कंट्रोल करने वाला सीरम, तो आप भी मेरे साथ में इसे फॉलो कीजिए। Thank you. Hi everyone, तो आज है हमारी thirty days hair care series का डे थर्टीन। तो कल हमने टोनर अप्लाई किया था, आज हम अप्लाई करेंगे सीरम, hairgrowth सीरम। तो इसके लिए आपको एक से दो चम्मच मेथी दाने को रात भर भिगो के रख देना है। जब ये रात भर भीग जाए तो अब आपको इसे करना है गर्म। आप चेक करना मेथी दाना ना इस तरीके से फूटना चाहिए, तब आप इसे बंद कर देंगे और ठंडा करके आधा मेथी दाना को आपको मिक्सी में पीसना है और आधा कल के लिए रखना है। तो ब्लेंड करने के बाद में इसे छान लेंगे। फिर इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे दो ड्रॉप रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल और फिर बिल्कुल एक चौथाई चम्मच रोगन बादाम शीरीन अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ड्रॉपर की हेल्प से आपको इसे अपनी स्कैल्प में अप्लाई करना है। फ्रेंड, ये hairgrowth सीरम आपके हेयर की ग्रोथ के साथ साथ आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा। सारे इंग्रेडिएंट आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अच्छे से पेनिट्रेट कर लेंगे और आप इसे ना नाइट में अप्लाई कीजिए। आप अगर सीरम बच जाए तो आप इसे दो से तीन दिन तक भी अप्लाई कर सकते हो और हेयर वॉश नहीं करना है आपको। और बाकी वीडियोज़ के लिए फॉलो फॉर मोर। बालों की ग्रोथ के लिए और hairfall control करने के लिए आज मैं बहुत ही अमेजिंग सा हेयर मास्क शेयर करने वाली हूँ। तो guys, welcome to my thirty days hair care series जिसका आज है डे फोर्टीन। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए दो चम्मच अलसी। और कल हमने जो सीरम अप्लाई किया था उसमें मैंने बोला था ये आधी मेथी बचा के रखना है, तो वही मेथी हमने इसमें यूज़ करी है, मेथी दाना। और इसमें इसको जो है दो गिलास पानी डालकर आपको इसे गर्म करना है जब तक ये जेल बेस कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाए। फिर उसके बाद में आपको गर्म गर्म ही इसे छान लेना है गरम गरम के अंदर ही आपको इसमें ऐड करना है एक चम्मच ऑलिव ऑयल, एक चम्मच कैस्टर ऑयल। इसको आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है, फिर ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद में आपको इसे अप्लाई करना है अपने पूरी हेयर लेंथ पर। अच्छे से डिटेंगल कर लेंगे पहले अपने बालों को, फिर उसके बाद में आपको ये हेयर मास्क अप्लाई करना है। ये हेयर मास्क ना सिर्फ आपके बालों की ग्रोथ करता है, साथ ही हेयरफॉल को रोकता है और आपके बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की स्मूथ बनाता है। अप्लाई कर लेंगे, एक घंटे तक रखना है। एक घंटे बाद आपको नॉर्मल शैम्पू से वॉश कर लेना है। इस हेयर केयर सीरीज़ में मैं आपके साथ में बालों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन लेके आ रही हूँ, तो आप मेरे साथ में बने रहिए। Hi everyone, welcome to my thirty days hair care series, जिसका आज है डे फिफ्टीन। तो आज मैं आपके साथ में बहुत ही अमेजिंग से ऐसे तीन विटामिन सी के स्रोत बताने वाली हूँ ना, जिसको आपको कंज्यूम करना चाहिए और वो आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो पहला है आंवला। आंवला में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो कि हमारे बालों की ग्रोथ में और हेयरफॉल को रोकने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप भी हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम से परेशान है तो आपको दिन में एक कच्चा आंवला ज़रूर खाना चाहिए। सेकंड है नींबू। नींबू को आप जूस बना के पी सकते हो। ये हमारे बालों को अंदर से मजबूती देता है और साथ ही अगर आपके बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो गए हैं ना, तो डेंड्रफ को भी ये दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ये हमारे हेयर्स और स्किन के लिए दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। थर्ड है ऑरेंज। इसमें vitamin C, vitamin B six, magnesium जैसे कई पोषक तत्व होते हैं जो कि बालों की ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो इसे आप नॉर्मली ऐसे ही खा सकते हो। तो ये तीनों ही जो विटामिन सी के भरपूर स्रोत होते हैं, तो आप इन तीनों में से कोई भी एक कंज्यूम कर सकते हो। Thank you. बालों को मोटा बनाने की जो सीरीज़ हमने स्टार्ट करी थी उसका आज है डे सिक्सटीन। तो डे फोर्टीन को हमने एक अमेजिंग सा हेयर मास्क अप्लाई किया था जिसका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आया है। और डे फिफ्टीन को मैंने आपके साथ में विटामिन सी के स्रोत शेयर किए थे। और आज मैं आपके साथ में एक अमेजिंग सा hairfall control toner share करने वाली हूँ, जिसके यूज़ करने से हेयरफॉल तो रुकेगा ही, साथ ही बालों की ग्रोथ होगी, आपके बाल मोटे होंगे। तो इसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच रोज़मेरी लीव्स और आंवला। अब आपको इसमें एक गिलास पानी डालकर इन दोनों को आपको अच्छे से गर्म करना है जब तक पानी आधा नहीं रह जाए। पानी आधा होने के बाद में गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, अच्छे से ठंडा होने देंगे। छान कर इसे स्प्रे बोतल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे आपको अप्लाई करना है सिर्फ अपनी स्कैल्प में तीन दिन तक। इसे आपको हेयर मास्क जब हमने अप्लाई किया था उसके दो तीन दिन बाद ही इसे आपको यूज़ में लेना है और तीन दिन तक आपको इसे लगातार अपनी स्कैल्प में अप्लाई करना है। हेयर वॉश की नीड नहीं है। अगर आप भी चाहते हो आपके बाल मोटे घने बने तो आप भी इस सीरीज़ को मेरे साथ में फॉलो कीजिए। Thirty days hair care series का आज है डे सेवनटीन। डे सिक्सटीन को मैंने आपको एक अमेजिंग सा हेयर टोनर बताया था जो कि आपके हेयर फॉल को रोकता है और हेयर की ग्रोथ करता है। मैंने बोला था कि आपको इसे तीन दिन तक अप्लाई करना है। तीन दिन तक अप्लाई करने के बाद में आपको चौथे दिन हेयर रोलिंग करनी है। तो आज हम हेयर रोलिंग करने वाले हैं, बट थोड़ा अलग तरीके से। तो मैं यहाँ पे ऑयल के लिए ले रही हूँ अद्वी हर्बल हेयर ऑयल, जो कि हमारा खुद का बनाया हुआ है। और जो भी आप ऑयल लेते हो वो ले लेंगे और उसमें आपको ऐड करनी है दो ड्रॉप रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की। अगर आपका बहुत ही ज़्यादा हेयरफॉल हो रहा है तो आप अपने ऑयल में अगर दो बूंद रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल की मिलाते हैं तो आपका हेयरफॉल रुकता है और साथ ही हेयर की ग्रोथ होती है। वैसे वैसे इस अद्वी हर्बल हेयर ऑयल में एसेंशियल ऑयल मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, पर अगर आप कोई और ऑयल यूज़ करते हो तो उसमें आपको ये ऐड करना है।
इसे ऐड करने के बाद में अच्छे से मिक्स करके आपको सबसे पहले अपनी स्कैल्प में अप्लाई करना है, फिर हेयर लेंथ पे और हेयर एंड्स पे अप्लाई करना है। पाँच मिनट मसाज करनी है, फिर चोटी बना लेना है। ओवरनाइट इसे ऐसे ही रखना है। तो आप भी इस सीरीज़ को मेरे साथ follow. Thirty days hair care series का आज है डे एटीन। तो कल हमने हेयर ऑयलिंग करी थी। ऑयल में रोज़ मेरे एसेंशियल ऑयल मिला के हमने हेयर ऑयलिंग किया था और आज हम करने वाले हैं हेयर वॉश। तो हेयर वॉश गाइस जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ ना, अगर आपने भी उसी तरीके से हेयर वॉश कर लिया तो आपके बाल कम टूटेंगे। तो हेयर वॉश से पहले आपको अपने बालों को अच्छे से डिटेंगल कर लेना है। फिर जिस भी शैम्पू से आप हेयर वॉश करते हो उसको आप पानी में डाइल्यूट करना है। फिर उस पानी से आपको अपना हेयर वॉश करना है। आपको शैम्पू डायरेक्ट अपनी स्कैल्प में नहीं लगाना है, इससे हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, हेयर फॉल ज़्यादा होता है। तो हेयर वॉश कर लिया है हमने शैम्पू से और उसके बाद में मैं अप्लाई करूँगी कंडीशनर। कंडीशनर आपको सिर्फ अपनी हेयर लेंथ पे अप्लाई करना है। स्कैल्प में कंडीशनर कभी भी अप्लाई नहीं करना है। हेयर लेंथ पे और, और हेयर एंड्स पे आपको कंडीशनर अप्लाई करना है। पाँच मिनट तक रखना है। पाँच मिनट के बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। आपके बाल ना बहुत ही अच्छे सिल्की स्मूथ हो जाएंगे। और फ्रेंड अगर आप भी चाहते हो आपके बाल मोटे लंबे घने बने तो इस सीरीज़ को मेरे साथ फॉलो कीजिए। बालों में चाहे कितनी भी रेमेडी यूज़ कर लो, पर अगर बेसिक चीज़ों का ध्यान नहीं रखोगे तो आपके बाल कभी भी हेल्दी नहीं रहेंगे। तो guys welcome to my thirty days hair care series, जिसका आज है डे नाइनटीन। रेमेडीज़ का बालों में बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है अगर आप उन्हें बेसिक haircare routine के साथ में फॉलो करते हो तो। आज मैं आपके साथ में morning to night hair care routine share करने वाली हूँ। तो ये मेरे सुबह की बाल है जो चोटी बनाई थी मैंने रात को, उसको ओपन कर लूँगी, अच्छे से डिटेंगल कर लूँगी और देखो मेरा कितना सा हेयर फॉल हुआ है। और फिर बन बना लेती हूँ मैं। बन बनाने के बाद में व्यायाम योगा पाँच मिनट आप भी कीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फिर पूरे दिन भर बन बना के ही रहती हूँ और नाइट में मैं बालों को वापस से डिटेंगल करूँगी। फिर पाँच मिनट की मसाज ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करती है, साथ ही हमारे स्ट्रेस को दूर करती है। इन्वर्जन मेथड मसाज हमारे हेयर की ग्रोथ भी करती है। और फिर अगर आपको भी बाल एंड से ड्राई लगते हैं तो आप दो ड्रॉप एलोवेरा जेल की आप लगा लीजिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। फिर उसके बाद मैं चोटी बना के सो जाती हूँ। ये बेसिक सा haircare routine आप डेली फॉलो कीजिए। Thank you. Hair fall के डर से लोग अक्सर बालों में कंघी करना ही छोड़ देते हैं, जबकि आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बालों में कंघी करने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे आपको मिल सकते हैं। तो friend welcome to my thirty days hair care series, जिसका आज है डे ट्वेंटी। आज मैं आपको बताऊंगी बाल कोम करने के क्या क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं। पहला है मजबूत व काले बाल। बालों में कंघी करने से स्कैल्प में ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, जिससे बालों की जड़ों को ज़्यादा पोषण मिलता है व बाल मजबूत बनते हैं व सफ़ेद बालों की समस्या दूर होती है। दूसरा है रूखे हुए बेजान बालों से बचाव। इससे बालों में नेचुरल ऑयल बढ़ता है, जिससे रूखे हुए बेजान बालों की प्रॉब्लम दूर होती है और दिन में आपको दो बार कोम ज़रूर करना चाहिए। तीसरा है इससे डैंड्रफ भी दूर होता है। तो फ्रेंड हेयरफॉल के डर से आप बालों को कोम करना बिल्कुल मत छोड़िए। Thank you.